Good morning everyone, welcome to my YouTube channel exam hunt. तो गाइस कैसे हैं आप सभी और आप सभी की पढ़ाई कैसी चल रही है, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। तो गाइस आज की सीरीज़ को हम स्टार्ट करने से पहले कल का प्रश्न देखेंगे और फिर आज की सीरीज़ को हम स्टार्ट करेंगे। अगर आपको वीडियो में कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा। तो चलिए गाइस, कल का प्रश्न है, ग्लोबल मैगजीन टाइम आउट की विश्व के सबसे बेहतरीन शहरों की सूची में शीर्ष स्थान पर कौन रहा? Who top the list of the best cities in the world by the global magazine Time Out? A option है सैन फ्रांसिस्को, बी ऑप्शन है मैक्सो मैक्सिको, सी ऑप्शन है टोक्यो या डी ऑप्शन है पेरिस। तो गाइस जिन्होंने इसका राइट और सबसे पहले आंसर किया है वो हैं शिवानी मिश्रा जी, जिन्होंने इसका राइट आंसर किया है। तो जी हाँ गाइस, इसका जो राइट आंसर है वो है option number A San Francisco. तो आइए इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें भी जानते हैं। San Francisco global magazine Time Out की विश्व के सबसे बेहतरीन शहरों की सूची में शीर्ष स्थान पर रहा। टाइम्स मैगजीन ने इस सूची यह सूची सत्ताईस हज़ार लोगों के बीच सर्वे करके बनाई। इस सूची में दूसरे स्थान पर नीदरलैंड के एम्स्टर्डम शहर रहा और तीसरे स्थान पर इंग्लैंड का मैनचेस्टर शहर रहा, जबकि चौथे स्थान पर डेनमार्क का कोपनहेगन शहर रहा और पांचवें स्थान पर न्यूयॉर्क, छठे स्थान पर कनाडा का मॉन्ट्रियल शहर रहा। तो गाइस अगर आपको इसमें कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए गाइस अब हम अपनी आज की सीरीज़ को स्टार्ट करेंगे। आज का पहला प्रश्न है, किसने दैनिक वेतन भोगियों के लिए साथी कार्ड लॉन्च किया? Who launch the Saathi card for daily wage earners? A option है सुरेश रावत, बी ऑप्शन है महेश नागपाल, सी ऑप्शन है दुष्यंत देव या डी ऑप्शन है आदित्य चोपड़ा। तो गाइस आप भी हमें कमेंट करके बताते रहिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जी हाँ गाइस, इसका राइट आंसर है option number D Aditya Chopra ji. तो आइए इनके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें भी जानते हैं।
प्रसिद्ध फिल्म भारतीय फिल्म निर्मा, निर्माता और निर्देशक आदित्य चोपड़ा ने हिंदी फिल्म इंडस्ट्री के दैनिक वेतन भोगी और उनके परिवारों को स्वास्थ्य बीमा, शुल्क भत्ता आदि प्रदान करने के लिए साथी कार्ड लॉन्च किया। साथी कार्ड मुंबई में हिंदी फिल्म संघ के द्वारा पंजीकृत किसी भी सदस्य को दिया जा सकता है, जिसकी आयु 35 वर्ष या उससे अधिक है और कम से कम एक प्रत्यक्ष आश्रित है। आदित्य चोपड़ा ने यश चोपड़ा फाउंडेशन के तहत इन सभी लोगों को स्वास्थ्य बीमा राशि प्रदान करने के लिए यह एक अहम पहल अहम पहल लॉन्च की है। तो गाइस, अगर आपको इसमें कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए गाइस, हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। दुनिया भर में सबसे बेहतरीन मेहमान नवाजी के मामले में दूसरे स्थान पर भारत का कौन सा राज्य रहा? Which state of India ranked second in terms of the best hospital hospitality in the world? A option है उदयपुर, बी ऑप्शन है कुरुक्षेत्र, सी ऑप्शन है कोलकाता या डी ऑप्शन है बेंगलुरु। तो गाइस, आप भी हमें कमेंट करके बताते रहिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जी हाँ गाइस, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए उदयपुर। तो आइए इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें भी जानते हैं। दुनिया भर में सबसे बेहतरीन मेहमान नवाजी के मामले में दूसरे स्थान पर भारत का उदयपुर रहा, शहर रहा। वहीं अतिथि सत्कार और मेहमान नवाजी में भारत का जयपुर सत्रहवें स्थान पर रहा। यह रैंकिंग विश्व प्रसिद्ध मैगजीन ट्रैवल एंड लेजर के लीडरशिप सर्वे द्वारा जारी की गई। पिछले साल इस रैंकिंग में उदयपुर सातवें स्थान पर था, जबकि जयपुर पिछले साल इस रैंकिंग में चौदहवें स्थान से खिसक कर सत्रहवें स्थान पर पहुँच गया है। तो गाइस, अगर आपको इसमें कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए गाइस, अब हम अपनी सीरीज़ के नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। भवानी रॉय का निधन हुआ है, उनका संबंध किस खेल से था? Bhabani Roy has passed away, he was related to which sports? A option है कबड्डी, बी ऑप्शन है हॉकी, सी ऑप्शन है फुटबॉल या डी ऑप्शन है क्रिकेट। तो गाइस, आप भी हमें कमेंट करके बताते रहिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा।
तो जी हाँ गाइस, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी फुटबॉल। तो आइए इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें भी जानते हैं। पूर्व भारतीय खिलाड़ी और मोहन बागान के दिग्गज फुटबॉलर भवानी रॉय का लंबी बीमारी के कारण कोलकाता में निधन हुआ। भवानी रॉय उन्नीस सौ उनहत्तर के मेर्डेका कप में भारत का प्रतिनिधित्व किया था। रॉय घरेलू स्तर पर उन्नीस सौ अड़सठ और 1971 में संतोष ट्रॉफी जीतने वाली पश्चिम बंगाल की टीम का हिस्सा रहे थे। उन्होंने 1972 में टीम की कप्तानी की, जो टीम के साथ उनका अंतिम साल था। तो गाइस, अगर आपको इसमें कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए गाइस, अब हम अपनी सीरीज़ के नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। एशिया ओलंपिक परिषद के कार्यवाहक अध्यक्ष कौन बने? Who become the acting president of the Asia Olympic Council? A option है राजा रणधीर सिंह, बी ऑप्शन है प्रवीण राजपूत, सी ऑप्शन है गगनदीप सिंह रावत या डी ऑप्शन है नन ऑफ these. इनमें से कोई भी नहीं। तो गाइस, आप भी हमें कमेंट करके बताते रहिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा। तो जी हाँ गाइस, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए राजा रणधीर सिंह जी। तो आइए इनके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें भी जानते हैं। राजा रणधीर सिंह ने एशियाई ओलंपिक परिषद के कार्यवाहक अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया। राजा रणधीर सिंह ने पांच बार ओलंपिक में निशानेबाजी में वर्ष 1978 में भारत का स्वर्ण को स्वर्ण पदक दिलाया था, जिसके तहत उन्हें मानद जीवन उपाध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया था। एशिया ओलंपिक परिषद का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो एशिया ओलंपिक परिषद का मुख्यालय कुवैत में स्थित है। एशियाई ओलंपिक परिषद की स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ बयासी में की गई थी। तो गाइस, अगर आपको इसमें कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पेमेंट बैंक ने फास्टैग आधारित मेट्रो पार्किंग सुविधा लॉन्च की? Which payment bank has launched FASTag based metro parking facility? A option है पेटीएम, बी ऑप्शन है एयरटेल मनी, सी ऑप्शन है गूगल मनी या डी ऑप्शन है नन ऑफ these. इनमें से कोई भी नहीं। तो गाइस, आप भी हमें कमेंट करके बताते रहिए कि इसका राइट आंसर क्या होगा।
तो जी हाँ गाइस, इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए पेटीएम। तो आइए इसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें भी जानते हैं। पेटीएम पेमेंट्स बैंक लिमिटेड ने दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के साथ कश्मीरी गेट मेट्रो स्टेशन पर भारत की पहली फास्टैग आधारित मेट्रो पार्किंग सुविधा लॉन्च की। पेटीएम पेमेंट्स बैंक एक वैध फास्टैग स्टिकर वाली कारों में कारों के लिए सभी फास्टैग आधारित लेन देन के प्रसंस्करण की सुविधा के लिए अधिग्रहण करने वाला बैंक होगा। पेटीएम पेमेंट्स बैंक लिमिटेड के एमडी और सीईओ कौन हैं? तो इसके एमडी और सीईओ सतीश कुमार गुप्ता जी हैं। पेटीएम पेमेंट बैंक लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इसका मुख्यालय नोएडा में स्थित है। तो गाइस, अगर आपको इसमें कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो में कहीं भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। अब हम अपनी सीरीज़ का एक स्पेशल क्वेश्चन देखेंगे जिसका आंसर आपको हमें कमेंट करके बताना है। किस क्रिकेटर ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की? Which cricketer has announced his retirement from all all forms of cricket? A option है जो रूट, बी ऑप्शन है लसित मलिंगा, सी ऑप्शन है रोहित शर्मा या डी ऑप्शन है नन ऑफ these. इनमें से कोई भी नहीं। तो गाइस, आपको इसका आंसर हमें कमेंट करके बताना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। और अगर आपको वीडियो में कहीं भी थोड़ी सी भी कंफ्यूजन हो तो आप हमसे कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आप हमारे सोशल मीडिया हैंडल से नहीं जुड़े हैं तो आप हमें फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। और अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जल्दी से जुड़ जाइए। तो चलिए guys, thank you so much everyone, have a good day. अपना ख्याल रखिए, अपने साथ अपनों का भी ख्याल रखिए। Thank you, bye bye and take care.